अब हैं अब जगदीज आज वीडियो में एसे करने वाला है कि मार्केट यहां से और किस तरह का मुझन दिखा सकता है जो आपको हेल्प करेगा जो आप ट्रेट करते हैं निफ्टी में बैंक निफ्टी में या उसका कोई आप्टेट कर रहे हैं कौन कौन से स्टॉक है जो ग करेंगे और आपका भी कोई डाउट है जदि आपको आप कहीं पर स्टक कर गए हैं जरूर आप उसमें कमेंट कीजिए मैं आने वाले वीडियो में या हो सब्सक्राइब करें आपको में जरूरू वहां पर रिस्पॉंड करना चलिए और जदि आपको अच्छा लगता है त आफितक नहीं किया तो मार्केट Champions कुए अगा है मार्केट काफी वालटाइल काफी चूप्य मार्केट ऑब नीच्छो पर नीच्छे उपर नीचे काफी इंडिस जी हम चल चलँना है और ओसी इंडिसीशें साथ साथ आइं मार्केट नीचे करता देख देडिर देर भी मा सब्सक्राइब देखेंगे क्लिफिटी है एक दिन लगा एक पर जा रहा दूसरे छिस तरह से सब्सक्राइब यह तो निफ्टी आपका ऊपर से गिरते जा रहा तो यह यह जो है डाउन ट्रेंट लाइन है जहां पर बारवा रिजिस्ट करके जा है आपको निफ्टी जो है गिर रहा है निफ्टी चारता है घर जाता है जा आज तो आज जो है स्टॉक आज इंडेक्स ने जो है एक बीरिश के बनाया और उससे पहले एक डिसेज़ के बाद बना यह बताता है कि फर्दर वीक्नेस आएगा इसका से लो नहीं ब्रेक हुआ लो ब्रेक हता तो और इसमें इसके और रहा लो है वहां तक आने की चांस इसकी हुई तो आपको देखना है कि 16400 कि निचे क्लोज करता है कि आज भी देह हम ग्लोबल मार्केट को देखें तो ग्लोबल मार्केट देखेगा आपका सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब तो कल हम देखेंगे मौर्निंग में किस तरह से जो है एस बताता है उसकी विशिस पर हम ना एनसे कर सकता है कि मार्केट कहां पर कितना लेवल नीचे और कहां खुल सकता है कि ती हो गया है तो अभी एक्जैक्ट लेवल जो है मैं टेलिग्राम चैनल पर डाल देता हूं इसे हमने पहले पर जाला था यहां पर लेवल्स में यहां पर डाल देता हूं इसे एक्जैट लेवल जो है मौनिक मैंने सब्सक्राविश्य करके मिन यहां पर डाल व्याप्ता है तो हम ने आज जो है लेवल दिया था तो आप देख सकते हैं कि निफ्टी में कहां तक फॉल्वी सिस्टिन फॉर फॉर्टी क्यों तो फॉर सेवेंटिफाइव जो हमारा सपोर्ट था पहला सपोर्ट उड़ी गया था और सकेंड सपोर्ट की तुरह जाए मार्केट ट्रेंडिंग था कि फॉर वन जो वहां से उसना डिवार्स दिया ऐसे लेवल मैं वहां पर निफ्टी करेंगा तो निफ्टी पूरा सटप देखा जाए निफ्टी का काफे बीक है तो वहां पर जो हंडर्ड डेज मोविंग एवरेज है उसकी नीचे भी ट्रेट कर रहा है ताभी वहां पर एक सब्सक्राइब को देख रहता है निफ्टी बैंक को देख रहता है यह भी सिमिलर पैटर्न पर आपको यहां पर डोजी के बाद जो है कैनल ब्लेड इसके बनाती पताता है यहां भी एक वीक्नेस फ्राइडे को भी कंटीन हो सकते हैं यह भी गिरेगा यह आप इस पूरे ट यह जो है यह पूरा ट्रेंड एक्जास्ट कर गया है तो पूरा ट्रेंड यहां पर 78.6 तक बैंड हो चुका है यह पूरा चांसे है कि यह 100 परसंट बैंड करेगा तो यहां तक आपको लोग दीख सकता है जो भी आपको 34 जो भी 34,000 लोग है वो लोग तक आएगा वाले क्लोज करता है कि नहीं डिपन करता है उसके बाद यह प्रिवेस्ट लोग है वहां तक क्या मूवमेंट है वहां तक आने क्या पॉलती तभी वहां पर देखना है कि आज जो क्लोज किया है वह 61.8 परसंट पुराने लोग को देखना तो उसके रस्पेक्ट में यहां तक लिए इसको ब्रेक करेगा और फिर वह नेक्स लेवल तका जाएगा तो पर देखना है कि यह लेवल कि नीचे क्लोज करता है कि तो रिए यह लेवल को स्क्रोस क्लोस किया थाटी फॉर्थ हास्ट वाद दो स्लिप करके वह तक लोग बनाएगा लोग कि निचे क्लोज करेगा तो फिर दोनों आपका वीक है तो यह भी जो है 100 तो यह चार्ट देखें तो यह भी जो है 100 दे मुविंग आपके निचे ट्रेट कर देखें कि काफी बीरिश है तो और सोल जोन में बैंक डिव्टी है को इसमय के साथ और गेरते रहेगा ताइम वाज करेक्षिन फेस में पर अब आज हमने कुछ कॉल भी दिये थे आज में कॉल में भी दिया था पूल मे चल लेकि पूल दिया थे वो यह वह उसमसा मोल में डाया है दिए अभी इसम हम ने आज निफ्टी में 16500 का जो है एक हमने बताया था निफ्टी 16500 का आमने एक शीव दाथ सब्सक्राइब दाया था सिक्स्टीन वर्जन 500 का एक भी तो इसने 510 तक का हाई लगाया था कि आए फाई बंजी अगा हमने निफ्टी बैंक का भी दिया था कॉल निफ्टी बैंक का फूट का कॉल दिया था तो इसमें 1230 से 285 बैंक निफ्टी ने अच्छा मूंद दिखाया डाउन साइप में आज हुआ हाई लगाया था वह हुआ हुआ है निफ्टी ने यहां से ट्वल टी से ट्वल टी तक बताया था कि वहां तक गया था इसको फाटीन हंडर्ड के ऊपर ही हो गया है यहां तक स्पाइक मारा है 1384 कौन को से स्टॉक है जहां पर हमने श्तॉक वाज किया है तो आज हमने स्टॉक को क्रेंद किया था एक हमने पावर इंडिया बाधा था बाउल इन धा फौन चॉल को पर बिंद्स кажется Bund क Communion है कि आज स्टॉक ने हमने स्टॉक को रिकमेंट किया था कि आप थ्री डेवल सिक्स नाइन पर बाई कीजिए और 388 जो तक हम तक वाद हमने देखा यह मुवमेंट आप कंटीनु करता हमने 4000 तक के लेवल देदी तो पारवन या जो है 4045 तक तो किसने स्पाइब होना है इस स्टॉक नजार रख सकते हैं यह स्टॉक और आपको मुहर दिखा सकता है इसमें फॉर्दर मैं लेवल अप्रेट करोंगा यह स्टॉक यहां से 4000 को पर क्लोज करेगा तो 4500 तक जा सकता है इसका बाद एक स्टॉक ने बताया है जो कंसलेट कर रहा है कंसलेट जोन में बाह प्रेट अपजया है वासा एक्रक्टिव बंदा यह विस्टॉक जो है शार्ट अपक्रेशन यह स्टॉक वी जो है एक अपने फॉलिंग टेंडलन से बहार निकल रहा है कि प्रोटेंड राट कर रिवर्सर दे रहा है और यह जो कैंडल है एक आपका बुलिश मारो बोजो बन रहा है बुलिश क्लोजिंग मारो बोजो बताता है कि यह उपर जाएगा हमने इस सार्दा कॉप पे हमने कुछ लेवल दिया है और हमने 600 लेकर सिक्स सार्टिफाइट को लेवल लगता है कि यह आने जहें कुछ दिनों में हीट कर सकते हैं और कौन-कौन से स्टॉक है जहां पर आप अभी तो मार्केट ट्रेडिंग का नहीं है एकुमिलेशन का है कुमिलेट कर सकते हैं कि आइडिया में कुछ न्यूज चल लगी है इसलिवल स्टॉक में जो है न्यूज बेस्ट रैली थी इसमें परसिस्टेंट आप रहे हैं आदानी ट्रांसमिसन दादानी टूल गैस जो स्टॉक से फंडमेल अच्छे हैं जहां पर पोश्चन आ सकते हैं टाटा केमिकल को फ अच्छे हैं आप इस पर पोश्चन होना जिए एल्टी टीएस कि विप्रो ट्रेंट ती रहता स्टॉक जो है लाज कैप स्टॉक से कुछ स्टॉक से है मिट कैप देख लेते हैं मिट कैप में से आज हमने हिताची बताया था सारे गामा एंबर इंटरफाइज इसा स्टॉक पर आप पोश्चन बना सकते हैं त्रिवेन इंजिरिंग संटेक रियाल्टी सब कुछ स्टॉक हैं जो छोटे हैं लेकिन इसमें भी एक जो है एक क्या सकते हैं कुछ जो कुछ लोग जो है नहोंने चैनल पर डाउट ही बार मताई एक दो बार से वह बार बार टिंक कर रहा है तो लेटेंट वीज़ा है जितने भी टेक्लोजी कंपनी है सॉफ्टर कंपनी है तो उसमें काफी करेक्शन आया है और यह स्टॉक जो लेटेंट व्यूज़ा है अपने जो उसका लिस्टिंग पाई था उसकी नीचे भी स्टॉक कर रहा तो इस टॉक अभी जो है एक करेक्शन फेज में स्टॉक जो है आप देखेंगे स्टॉक में कुछ वीक से गिर रहा है तीन महीनों से गिर रहा है थोड़ी से पूल बैक आएगी लेकिन अभी स्टॉक जह है लॉंग करेक्शन की था यह भी करेक्ट किया है तो हमने इनको बताया है कि आप शॉर्ट टर्म को नजरिया है तो आप यहां पर फॉलो किजिए स्टॉक और यह भी आपको पूल बैक दे सकता है लेकिन जह है अभी टेक्निकली वीक है तो इसको है तो यह सब स्टॉक आफी जह है फोर सिक्टी फाइट पका सकता है फोर सिस्टी फाइट तो काया उसके बाद कि प्लोश करता हो इसमें पांसर पेक्ट पी लेखल आपको दिख सकते हैं अजय को एक स्टॉक है एक उन्हाने पुछा है सब बी-पी-सयल आइए पर विडियो गणाव बी-पी-सय देख लेते हैं अब बीपी-सयल बीपी-सयल चाहें जीज स्टॉक सब अपार इस सब अस इस टॉक सब जितने अच्छरन निकल याँ होतना अच्छा है डीपी सियर आयो सीयल इस अब यह स्टॉक है इस अब आपको वेल्ट क्रेशिशन के लिए है यह आप ट्रेट कर सकते हैं कुछ तक आप कुछ दिन तक ट्रेट कर सकते हैं लेकिन इन्वेस्टिंग स्टॉक नहीं है है तो यह सो सब्सक्नें कैम आप निकलने कोशिश कुछ बैसाल स्टॉब्मक्राश अपको 122 125 अब निकलने कोशिश नोचिए एक हैं का गल्स ग्लोबिल इंभ सेंट तो ग्लोबल स्टिट कने जें चालंड तो structural अब लेसकर है अभी जो है स्टॉक में करेक्शिन अभी चल रहा है स्टॉक पर लोह है एक हैंगिंग मैन बना इसके बाद इसके बाद गिर रहा है टो फटॉक आफी रिक्षिन फिसमें है तो फिर को फिर नहीं जाता है तो is तो हमारे से फॉर्द नाशन को ट्रैक करने के लिए सकता है मैं यिसरन पहलो करते हैं और आपको काट रग्यल टाइम में आपको के लिए पांधि और आप सब्सेंट में करना है तो फिच्छ करका रखता हैं और स्टॉक में करना है तो पोजिशन ट्रेट कर रगता है तो किसी तरह का आपको टिप्स आप यूट्यूब को दिक्शन बॉक्स में देखो वहां पर आपको स्टॉक रिकॉमेडेशन ऑप्सन्स रिकॉमेडेशन इसका बाद कंसल्टेशन पोट्फिलो रिगूर हरी तरह तक करके हैं तो इसमें भी कॉमेंट करते तो मैं आपको अपनी नेक्स वीडियो में या टेक्स को आपको अपनी अले से शेयर करना है चलिए हैपी टेटिंग हैपी नश्टिंग बने रही है